हेलो दोस्तों, welcome to ज्ञान सेवा 24। दोस्तों आज के इस video में सीखने वाले हैं e Shram card CSC portal से कैसे बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप आज के इस video में बताने वाला हूँ। चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर आप एक आम जानता हो और आप बनवाना चाहते हो तो फिर आपको सीएससी सेंटर जाना होगा। अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो आपको खुद से करना है। खुद से कैसे करना है, पार्ट टू आपको शाम में मिल जाएगा। आपको video देखकर उसके बाद ही आपको एक बार आपको खुद से क्रिएट करना है। वैसे मैं अभी सीएससी पोर्टल से कैसे क्रिएट करेंगे मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक है। सेम यही प्रोसेस होता है। सबसे पहले दोस्तों क्या करना है, ब्राउज़र ओपन करना कर लेना है और आपको सीएससी कनेक्ट, जो भी आप सीएससी लॉगिन करके आप अपने पोर्टल को जैसे लॉगिन करते हो, आपको पोर्टल को लॉगिन कर लेना है, ठीक है। जैसे आप पोर्टल को लॉगिन कर लेते हो, कुछ इस तरह के इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। देखिए आपको आना है नीचे, ठीक है, और थोड़ा वेट कर लेना है। यहीं पे आपका ई श्रम कार्ड करके लिखा हुआ आ जाएगा, आ नहीं तो आप सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है। देखिए आ गया e Shram N D U W registration, ठीक है। आप इस पर क्लिक कीजिए, बगल में आ जाएगा। यहाँ से ओपन करने के लिए व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक कीजिए और ये देखिए आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह के इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। आने के बाद आपको करना कुछ नहीं है, आपको यहाँ लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन थ्रू सीएससी डिजिटल सेवा। देखिए दोनों में क्या फ़र्क है। जैसे आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है, आप खुद से नहीं कर पाइएगा जब तक सीएससी सेंटर पे नहीं जाइएगा तब तक, ठीक है। अब देखिए यहाँ से यू डब्ल्यू रजिस्टर लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डालना है जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है आपके आधार कार्ड में, वही यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। बट आप सीएससी सेंटर पे गए हुए हो तो आपको वहाँ से कुछ करना नहीं है, आपको डायरेक्ट मोबाइल नंबर ही कोई भी एक मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। ये जो कैप्चा दिख रहा है यहाँ से फिल कर लेना है और ये दोनों में नो रहेगा और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हो कुछ इस तरह के इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा और यहाँ से आपको ओटीपी डाल देना होगा, ठीक है। चलिए मैं ओटीपी यहाँ से डाल देता हूँ और then आगे का प्रोसेस आपको लास्ट तक ज़रूर देखना है। सबमिट पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कर लेते हो दोस्तों तो कुछ इस तरह के इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। देखिए जब मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा तो ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जब मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं होगा तो फिंगरप्रिंट या फिर आपको आयरिस पे, ठीक है। देखिए आप एक आम जानता हो तो आप भी इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो रजिस्टर्ड होगा तो आपको ओटीपी पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे मेरे मोबाइल में आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो मैं ओटीपी पे क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ से आपको आधार नंबर डाल देना है। देन उसके बाद ये जो कैप्चा दिख रहा है यहाँ पे आपको इसको करना क्या होगा, फिल कर देना होगा, ठीक है। चलिए मैं डाल लेता हूँ और सबमिट पे क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए कुछ इस तरह के इंटरफेस पे आ जाइएगा। अब देखिए जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। पहले वाला से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आप, आप यहाँ पे क्या करना है, आपको अभी के जो ओटीपी आया हुआ है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। देखिए इससे क्या होता है कि आप अपने आधार अकाउंट को लॉगिन कर जाएंगे। वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप वैलिडेट पे क्लिक करते हो तो देखिए कुछ इस तरह के इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आ जाएगा, टोटल डिटेल खुलकर, ठीक है। ये फोटो वगैरह टोटल आ जाएगा, आपको करना कुछ नहीं होगा। देखिए यहाँ से यहाँ पे क्लिक करके I agree पे, ठीक है, आपको continue to enter other detail पे क्लिक कर देना होगा। जैसे ही क्लिक करते हो तो देखिए आपका केवाईसी आपका कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से आपको पर्सनल डिटेल डाल देना होगा। पर्सनल डिटेल डालने के लिए आपको मैं एक बता दूं कि जहाँ पे ये आप देख रहे हैं स्टार मार्क, आपको वहीं डिटेल डालना होगा, ठीक है। अदरवाइज छोड़ देना होगा टोटल डिटेल, ठीक है। देखिए यहाँ मेल आईडी है तो डालिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। आपका शादी हुआ है या नहीं हुआ है, यहाँ से आपको अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को चूज कर देना होगा, ठीक है। और नेक्स्ट आइएगा तो यहाँ फादर्स नेम आपको डाल देना है। देन आपको कैटेगरी आपको यहाँ से चूज कर देना है। जैसे आप कैटेगरी चूज कीजिएगा तो यहाँ से आप कैटेगरी यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हो। अगर नहीं है तो देखिए स्टार मार्क नहीं है, नहीं डालना है। अगर आपके पास ब्लड ग्रुप है तो आपको डालना है, अगर नहीं है तो आपको छोड़ देना है। यहाँ से देखिए अगर आप विकलांग हो तो यहाँ यस करना ना, नहीं तो अदरवाइज आपको नो कर देना है। देखिए यहाँ नॉमिनी डिटेल आप डालना चाहते हो तो यस पे क्लिक करके आप नॉमिनी डिटेल भी डाल सकते हो।
ठीक है। अगर नहीं डालना चाहते हो तो फिर आपको नॉमिनी डिटेल छोड़ देना है, ठीक है, और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं डिटेल को फिल कर लिया। देखिए यहाँ से अभी शादी नहीं हुआ तो आपको नेवर मैरिड पे क्लिक कर देना है। जैसे सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करते हो तो देखिए कुछ इस तरह के इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, यानी कि एड्रेस से डिटेल लिखने के लिए सबसे पहले होम आपको स्टेट डाल देना होगा, फिर हाउस नंबर आपको डाल देना है, ठीक है। जो भी आपका हाउस नंबर होगा वो आपको यहाँ से डाल देना होगा। फिर आपको दिन आपको यहाँ से स्टेट चूज कर देना है। जैसे आप स्टेट चूज कीजिएगा तो देखिए कुछ इस तरह के इंटरफेस, फिर आपको यहाँ से अपने डिस्ट्रिक्ट को चूज कर देना है और यहाँ देखिए ऑटोमेटिक पिन कोड आ जाएगा। और यहाँ से आपको जो भी आप करेंट लोकेशन, करेंट लोकेशन के मतलब से कब से रह रहे हो यहाँ पे, तो जानते हो क्या डाला जाता है यहाँ पे, जितने ईयर के आप हो उतने साल से आप इस लोकेशन पर रह रहे हो, मतलब जब से जन्म लिए हो। तो जैसे 25 या मोर देन 25 आपको यहाँ कर देना है, ठीक है। माइग्रेंट यहाँ से वर्कर है, जैसे आप यस करते हो तो जो भी आप वर्कर हो यहाँ से, ये आप यहाँ से डाल सकते हो। अगर नहीं डालना चाहते हो तो आप नो कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से आपको एडुकेशन कर लेते हूँ, ठीक है, आ नहीं तो नो पे ही रहने देते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक। देखिए जब आपके पास हाउस नंबर नहीं होगा तो आप यहाँ से वार्ड नंबर आपको डाल लेनी है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो देखिए कुछ इस तरह के इंटरफेस पे आ जाइएगा। अब आपको डालना है एजुकेशनल डिटेल। यहाँ से क्वालिफिकेशन में आप जो भी क्वालिफिकेशन किए हुए आपको यहाँ से डाल देना है, ठीक है। जैसे ग्रेजुएट कर लिए हैं तो ग्रेजुएट आपको डाल देना है। यहाँ से एजुकेशनल क्वालिफ आपको क्वालिफिकेशन का जो सर्टिफिकेट होता है, मार्कशीट है, वो आप डाल सकते हो। अगर नहीं डालना चाहते हो तो फिर आपको छोड़ देना है, ठीक है। मंथली इनकम स्लैब, देखिए मंथली इनकम आपका होता है या नहीं होता है तो आपको यहाँ से देना होगा, ठीक है। तो जैसे ये वर्कर के लिए है तो कुछ आप दे देना, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से इनकम सर्टिफिकेट आप देना चाहते हो तो दे देना, अदरवाइज आपको छोड़ देनी है, ठीक है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ से दस हज़ार दे देता हूँ और यहाँ से आपको सेव एंड कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। जैसे ही कीजिएगा यहाँ से ऑक्यूपेशन एंड स्किल से डिटेल आ जाएगा, ठीक है। जो भी आप यहाँ से डालना चाहते हो डाल सकते हो। स्किल से डिटेल ऑक्यूपेशन में कि आपका पेशा क्या है। देखिए श्रम कार्ड है, श्रम कार्ड का मतलब होता है वर्कर, कोई ना कोई काम अगर आप करते होगे तो आप यहाँ डिटेल डाल पाओगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आप क्या देना चाहते हो, अगर आपके माइंड में ये नहीं आ पा रहा है तो लिखा हुआ है click here to N C O code से लीड्स, यहाँ से क्लिक कर देना है और लिस्ट आपके सामने आ जाएगा और उसी के अकॉर्डिंग आपको डालनी है, ठीक है। तो देख लीजिए आपके अकॉर्डिंग कौन सा इसमें कोड है, वो कोड आपको फिल कर देनी है, ठीक है। देखिए हिंदी के लिए ये कोड हुआ और ये इंग्लिश के लिए, तो इंग्लिश में पढ़ना चाहते हो तो आप इंग्लिश में पढ़ लो, या फिर आप हिंदी में पढ़ना चाहते हो तो हिंदी में आपको पढ़ लेनी है। देख लो आप आपके अकॉर्डिंग कौन सा है, वही कोड आपको डाल देनी है, ठीक है। चलिए मैं यहाँ से इस कोड को डाल देता हूँ। देखिए क्या है, तो tutor and other teachers sets जो भी है आप होम ट्यूशन से रिलेटेड है, तो तिरपन बारह। अब देखिए जैसे आप कोड लिखिएगा तो आ जाएगा सेलेक्ट करने के लिए, नहीं आया हुआ है तो इसका मतलब अभी नहीं हुआ है, सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा, उसके बाद ही आपको सेव एंड कंटिन्यू पे करना है। तो जैसे मैं हो गया यहाँ तिरपन बारह, तो मैं फिर से लिखता हूँ इसको, थोड़ा वेट कर लेना है, ठीक है। जैसे वेट कीजिएगा तो आ जाएगा यहाँ से सिलेक्ट करने के लिए, देख लेता हूँ। या जब देखिए आप यहाँ से कोड भी लिख सकते हो, या फिर कोड से अगर नहीं ले रहा है तो आप ट्यूटर करके लिखिएगा, ऑटोमेटिक आपके सामने आ जाएगा। कोड नहीं ले रहा है तो देखिए सबसे पहले तो कोड आपको लिख देनी है। अगर कोड से नहीं आ रहा है सामने तो देन उसके बाद आपको क्या करना है, छोड़ देना है और देखना है यहाँ क्या लिखा हुआ है। देखिए T U O T U T O S नहीं लिखेगा तो आ जाएगा टी यू टी ओ, देखिए आ गया। और यहाँ पे आपको क्लिक करके ले लेना है, ठीक। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। और देखिए यहाँ से बोल रहा है बैंक एंड डिटेल, ठीक है। आधार कार्ड से लिंक है, यस बता दे रहा है। बोला रजिस्टर्ड विथ बैंक अकाउंट अगर करना चाहते हो तो ठीक है, नहीं करना चाहते हो तो आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप बैंक डिटेल डालना चाहते हो तो आपको यस पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको बैंक डिटेल डालनी होगी, ठीक है। तो आप कार्ड में बैंक डिटेल डालना चाहते हो तो डालिए, नहीं तो आपको करना क्या होगा, नो पे क्लिक करके सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
चलिए मैं आगे का प्रोसेस आपको बता रहा हूँ। जैसे आपको लिखा हुआ है कि बैंक सीड में यस है तो छोड़ देना है आपको, ऑटोमेटिक वो आपको बैंक से लिंक तो है ही ऑलरेडी पहले से। सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे आइएगा तो यहाँ से आपके सामने आ जाएगा प्रीव्यूज़ करने के लिए, ठीक है। तो प्रीव्यूज़ करने के लिए आ जाएगा तो आपको डिटेल एक बार देख लेना है अच्छा से, ठीक है। तो जो भी आपका डिटेल होगा तो यहाँ से आपको देख लेना होगा और आपको देखने के बाद आपको सबमिट पे यहाँ से टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करके सबमिट पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि कहीं से आपका दिक्कत है, ठीक है, तो जानते हैं आपको करना क्या होगा। जैसे मुझे यहाँ चेंज करना है तो ये देखिए एड्रेस वाला टैब है, तो आपको एड्रेस में क्लिक कीजिएगा, आपके सामने आ जाएगा एड्रेस फिल करने के लिए। जैसे मैं यहाँ आपको कुछ एड्रेस वगैरह लिख देता हूँ, जैसे यहाँ से मैं डाल देता हूँ एट, ये हो गया, फिर यहाँ से डालूँगा पोस्ट पी एस, ठीक है। और फिर यहाँ सेव एंड कंटिन्यू कीजिएगा और यहाँ से प्रीव्यूज पे क्लिक कीजिएगा, ऑटोमेटिक ये हो जाएगा। चलिए मैं प्रीव्यूज पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। देखिए मैं बताया था ना कि बैंक के सीट जब यस रहेगा तो आपको समझ लेना है कि आपका बैंक ये ऑटोमेटिक क्या है, यहाँ खींच लेगा, ठीक है। और ये देखिए आपका ऐड दुखी चापर ये वगैरह आ गया आपका ऑलरेडी, ठीक है। आपको देख लेना है टोटल सही है या नहीं है, ठीक है। और आना है यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करना है और आपको करना क्या होगा, यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, मतलब सबमिट पे। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करते हो तो दोस्तों देखिए कुछ इस तरह की इंटरफेस आ जाएगा। और देखिए आपको करना क्या होगा, यहाँ लिखा हुआ है कि देखिए आपका रजिस्टर्ड सक्सेसफुल हो गया है। आप अभी आप क्या कर सकते हैं, डाउनलोड uan card, ठीक है। जैसे डाउनलोड UNA card आप कीजिएगा तो ऑटोमेटिक ये देखिए मेरा uan card बन चुका है। और डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। देखिए ये पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ तक समझ में आ चुका है। अब अगर आपके पास कोई क्वेश्चन वगैरह होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको ऐसे ही आपको बना लेना है, ठीक है। आप जानता हूँ फिर, फिर भी मैं पार्ट टू में शाम के लेकर आ रहा हूँ विदाउट आप CSC Se kaise बनाओगे। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.